हेलो प्रेंट्स आज में आपके साथ एक करी की रिस्पी सेयर करने जा रही हूं इसके लिए सबसे पहले हम लेते हैं दो टुमैटो दो आनियन हराधनिया और जिंजर गारलिक कराई बठा दिया उसमें तेल डाल दिया है आनियन को ऐसे स्लाइस में काट लेंगे जिंजर गारलिक का पेस्ट बना लेंगे और टोमैटो का भी पेस्ट बना लेंगे इसके पाद इस आनियन को हम तेल में च्छानेंगे और उसे ब्राउन आनियन बनाएंगे जैसे कि हम एक चोटा अजपून जीरा पाउडर दो छोटा अजपून धन्या पाउडर और दो चोटा अजपून लाल मिर्च पाउडर वह कास्मीरी लाल मिर्च पाउडर आता है वह लेंगे इद्धिन मेरा आनियन ब्राउन हो चुका है इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे इसमें हम दो अस्पून दही डालेंगे दही ज्यादा खटी नहीं होनी चाहिए अगर आपकी दही ज्यादा खटी है तो थोड़ा सा यूज़ करें ऐसे दही खटी ना हो तो ज्यादा बैटर है नहीं तो आपके ग्रेवी जो हैं खटी-खटी लगने लगेगी इदर मैंने एक बोईल करके रख लिया था उसमें मैं चीरा लगाऊंगी ताकि ग्रेवी अंदर तक अच्छे से चले जाए एग में ऐसे ही मैंने सारे एग में चीरा लगा लिया है अब मैं कड़ाई बटाऊंगी और अपना एक कड़ी बनाना शुरू करूंगी मैंने कड़ाई बटा दिया है मैं कड़ाई गर्म हो चुकी है अब मैं डालूंगी इसमें और ओल प्रभी गर्म हो चुका अब इसमें चौक डालेंगे मैंने और बड़ी तक नहीं चीनी थोड़ा सा जीरा दो लॉम और आप छोटी इलाईची भी जूज कर सकते हैं अभी काल निकालनेके लगता है कि अ कुछ देर भूनने के बाद survey और देट करेंगे और तुमाइटो को दाने दाज पुले तक पकाएंगे प्यूरी रेडी है यह पक चुका है फिर हम इसमें ब्राउन आनियन का पेस्ट जो त्यार करके रखा था वो मिल आएंगे इसको भी दो मिनट के लिए मेडियम आज पे भूनेंगे अब हमारी ग्रेवी पूरी तरह से पक चुकी है अब इसमें हम वाटर मिलाएंगे आपको जितना ग्रेवी को पतला रखना है उसके अंसार अब वाटर डाल सकते हैं अपने टेस्ट कंसर मुझे थोड़ा सा गड़ा ही रखना है इसलिए मैं वाटर कम डालूंगी इसमें एक बोईल आने दूंगी एक बोईल आने के बाद उसमें एक मिला दूंगी एक मैंने डाल दिया है और मैंने एक को थोड़ा सा फ्राइ किया था वो क्लिप में डालना भूल गई हूं अब मेरा एक खरी पूरी तरह से रेड़ी है इसमें टेस्ट के लिए कुछ चीजे हम एड़ करेंगे ये देखिए मेरा एक खरी बिल्कुल रेड़ी है अब हम इसमें डालेंगे अमूल बटोर और कस्तूरी मेथी को हलका सा भून के इसमें क्रस करके डाल देंगे और इसे हरा धनिया से और अमूल क्रीम से गार्निस करके सर्व करेंगे ये बहुत यमी लगता है आप इस रेसिपी को ट्राइ करें और अगर ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट करना नब नब नब